दोस्तों स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside के एक और नए प्रोडिक्शन वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया एंड साउथ अफ्रीका के बीच में जो सेकेंड टेस्ट मैच खेला जाएगा उसका Dream 11 Prediction के बारे में। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा दोनों टीमों में जो टोटल बाईस खिलाड़ी है, बाईस खिलाड़ी में से कौन सा ऐसे ग्यारह खिलाड़ी है जो इस मैच में ड्रीम टीम पर आ सकता है एंड आप लोगों को ग्रैंड लीग विन कराने में हेल्प कर सकता है। एंड उसी के साथ सारे प्लेयर्स का मैं आप लोगों को रिसेंट फॉर्म दिखाऊंगा एंड PITCH REPORT बताऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग इस मैच का PITCH REPORT ठीक से देख लेते हो तो आप खुद से अपना स्मॉल लीग का टीम एंड ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन क्रिएट कर पाओगे। सो PITCH REPORT जाना इस मैच में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो मैं आगे आप लोगों को बताने वाला हूँ। फिलहाल देखो, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ना, तब बहुत सारे लोग डीन एल्गार को कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा है, विराट कोहली का भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी का सिलेक्शन हाई है एंड मार्को यानसन को भी बहुत सारे लोग कैप्टन एंड वाइस कैप्टन लेके जा रहा है। तो क्या ये प्लेयर इस मैच में आप लोगों के लिए best captain and vice captaincy का ऑप्शन होगा या फिर आपके पास और भी अच्छा ऑप्शन है PITCH REPORT के अकॉर्डिंग एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग, वो मैं आप लोगों को आगे समझाने वाला हूँ। तो यहाँ से वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, फुल वीडियो को वॉच करना। सो चलिए सबसे पहले PITCH REPORT देख लेते हैं। सो देखो, ये मैच खेला जाएगा केप टाउन के Newlands स्टेडियम पर। इस ग्राउंड के टेस्ट की रिकॉर्ड की अगर बात करें, टोटल यहाँ पर अभी तक 60 टेस्ट मैचेस खेला जा, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने 23 मैचेस को विन किया है एंड बैटिंग सेकेंड करने वाली टीमों ने 25 मैचेस को विन किया है। एवरेज इनिंग्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, फर्स्ट इनिंग्स एवरेज स्कोर 325 का है, सेकेंड इनिंग्स एवरेज स्कोर 392 का है, थर्ड इनिंग्स एवरेज स्कोर 234 का है एंड फोर्थ इनिंग्स एवरेज स्कोर 163 का है। सो देख सकते हो जैसे जैसे इनिंग्स आगे बढ़ते जाता है एंड जो एवरेज स्कोर है वो कम होते जा रहा है, क्योंकि इस पिच पर फर्स्ट इनिंग्स में एंड सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग करना ठीक रहता है एंड थर्ड एंड फोर्थ इनिंग्स में बैटिंग करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि देखो पहले दो दिनों में टोटल 180 ओवर्स मिनिमम बॉलिंग किया जाता है एंड उस 180 ओवर्स में जो पिच बहुत ज़्यादा यूज हो जाता है एंड उसके बाद फिर day three, day four and day five में बैटिंग करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा, अगर ओवरकास्ट कंडीशन होता है मुझे लगता है पहले बॉलिंग करने का फैसला करेगा, अगर सनी कंडीशन होता है तो पहले बैटिंग भी कर सकता है। अब अगर इस ग्राउंड पर जो रिसेंट मैचेस खेला गया उसकी रिकॉर्ड की बात करें तो देखो लास्ट मैच यहाँ पर खेला गया था इलेवेंथ जनवरी 2022 को इंडिया एंड साउथ अफ्रीका के बीच में ही। उस मैच में देखो इंडिया ने फास्ट बैटिंग किया था, 223 रन स्कोर किया था फर्स्ट इनिंग्स में एंड उसके बाद 198 पर ऑल आउट हो गया था। साउथ अफ्रीका आसानी से उस टोटल को चेस कर लिया था एंड उस मैच में पेसर्स को 32 विकेट मिला था एंड स्पिनर को मिला था सिर्फ एक विकेट। सो इस बात का आप लोग ध्यान रखना, ये ग्राउंड में भी पेसर्स को ही हेल्प मिलने वाला है। उससे पहले एक और मैच खेला गया था, उसमें भी देख लो इंग्लैंड एंड साउथ अफ्रीका का मैच था एंड उस मैच में पेसर्स को 31 विकेट, स्पिनर को मिला था सिर्फ 7 विकेट एंड इंग्लैंड वो मैच विन कर गया था। उससे पहले 2019 को खेला गया था पाकिस्तान एंड साउथ अफ्रीका के बीच में, वो मैच भी साउथ अफ्रीका बहुत आसानी से विन कर गया था। उसमें भी पेसर्स को थर्टी वन विकेट एंड स्पिनर को कोई भी विकेट नहीं मिला था। सो इस मैच में भी इंडिया की टीम अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है, बट साउथ अफ्रीका के बॉलिंग के आगे मुझे नहीं लगता उतना अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएगा इंडियन बैटर्स। सो उसके अकॉर्डिंग हमें बॉलर्स को लेना होगा, वो मैं टीम की सिलेक्ट करते समय आप लोगों को बताने वाला हूँ। फिलहाल देखो पेस वर्सेस स्पिन की अगर बात करें 94 विकेट मिला है पेसर्स को लास्ट थ्री मैचों में एंड सिर्फ एट विकेट मिला है स्पिनर को। सो इस बात का आप लोग ध्यान रखना, इसके अकॉर्डिंग ही बॉलर्स को सिलेक्ट करना। अब इस टेस्ट मैच में देखो प्लेइंग इलेवन में चेंजेस होने वाला है, दोनों ही टीमों में चेंजेस होगा एक दो, वो मैं आप लोगों को अभी बताता हूँ। ओपनिंग करना है रोहित शर्मा के साथ Jaiswal number three, Shubman Gill number four, Virat Kohli, उसके बाद श्रेयस अय्यर, के राहुल, रविचंद्रन अश्विन के प्लेस पर रविंद्र जाडेजा ये मैच खेल सकता है। सो अगर खेलता है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। शार्दुल ठाकुर खेलेगा, उसके बाद मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह एंड प्रसिद्ध कृष्णा ने पिछले मैच में उतना अच्छा बॉलिंग नहीं किया था। सो प्रसिद्ध कृष्णा के प्लेस पर मुकेश कुमार खेल सकता है ये मैच। एंड साउथ अफ्रीका की तरफ से अगर बात करें तो देखो डीन एल्गर के साथ एडन मार्करम ओपनिंग करेगा, नंबर थ्री टी डी जॉर्जी, उसके बाद के पीटरसन, then D Benedict, के वार्ने, टेम्बा बावुमा पिछले मैच में रिटायर्ड हार्ट हो गया था। सो इसके प्लेस पर एक और एक्स्ट्रा बैटर्स खेल सकता है या फिर केशव महाराज को भी खेलने का मौका मिल सकता है, क्योंकि इंडिया की टीम में बहुत सारे राइट हैंडर्स हैं। सो केशव महाराज खेल सकता है ये मैच। उसके बाद Marco Jansen, Kagiso Rabada, Andrew Burger and G Coetzee. G Coetzee ruled out हो गया है, सो जी कॉर्जे ये मैच नहीं खेलेगा, उसके प्लेस पर लुंगी एनगिडी खेलने वाला है। सो इस बात का आप लोग ध्यान रखना। जो भी अपडेट होगा ना फाइनल अपडेट मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर अपडेट दे दूंगा, इसके लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है, बहुत इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम पर फॉलो करना। फाइनल टीम भी आप लोगों को टेलीग्राम पर ही मिलेगा। अब इंडिया के प्लेयर्स का पिछले मैच का रिसेंट परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो देखो यहाँ पर टेस्ट का रिकॉर्ड आप लोग देख सकते हो एंड यहाँ पर रिसेंट परफॉर्मेंस आप लोग देख सकते हो। रोहित शर्मा पिछले मैच में दोनों इनिंग्स में फ्लॉप हुआ था, जायसवाल भी दोनों इनिंग्स में फ्लॉप, शुभमन गिल भी दोनों ही इनिंग्स में फ्लॉप। सो क्या ये तीनों प्लेयर्स में से कोई प्लेयर्स इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करेगा? मुझे लगता है कर सकता है। कौन सा वो प्लेयर्स होगा वो मैं टीम सिलेक्ट करते समय ही बताने वाला हूँ। Virat Kohli must pick option होगा, दोनों ही इनिंग्स में अच्छा बैटिंग किया था। श्रेयस अय्यर सेकंड इनिंग्स में अच्छा बैटिंग किया था, बट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है मिडिल ऑर्डर में। के राहुल आप लोगों के लिए मास्ट पिक ऑप्शन होगा, पिछले मैच में सेंचुरी किया था। रवि अश्विन को इजीली ड्रॉप कर देना अगर खेलता है। शार्दुल ठाकुर भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि साउथ अफ्रीका के बैटर्स बहुत अच्छा खेलता है पेसर्स को एंड शार्दुल ठाकुर के पास उतना ज़्यादा पेस नहीं है। सो मुझे नहीं लगता उतना ज़्यादा प्रॉब्लम होगा साउथ अफ्रीकन के बैटर्स को। सो आप लोग शार्दुल ठाकुर को इजीली ड्रॉप कर देना। सिराज की अगर बात करें पिछले मैच में दो विकेट मिला था। बुमराह की अगर बात करें पिछले मैच में फोर विकेट लेता है एंड प्रसिद्ध कृष्णा पिछले मैच में सिर्फ एक विकेट ले पाया था। सो प्रसिद्ध कृष्णा के प्लेस पर मुकेश कुमार ये मैच खेल सकता है दोस्तों। आप साउथ अफ्रीका की प्लेयर्स की अगर बात करें देखो साउथ अफ्रीका ने पिछले मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था। डीन एल्गर मेरे टीम में था, बहुत लोगों ने इसको ड्रॉप करके आया था। पिछले मैच में वन रन स्कोर किया था। एंड ये लास्ट मैच होने वाला है डीन एल्गर का इंटरनेशनल क्रिकेट में। सो आप लोग इसको लेके जा सकते हो। एडन मार्करम पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था। टीडी जॉर्जी पिछले मैच में ट्वेंटी एट, तिम्बा बाहुमा बैटिंग करने नहीं आया था क्योंकि रिटायर्ड हार्ट हो गया था। के पीटरसन सिर्फ दो रन, के वार्ने four run, D Benedictine fifty five run अच्छा परफॉर्मेंस किया था। मार्को यानसन पिछले मैच में बहुत अच्छा बैटिंग किया था एंड बॉलिंग भी काफ़ी अच्छा किया था, फोर विकेट लिया था एंड एट्टी फोर रन स्कोर किया था। उसके बाद अगर बाकी बॉलर्स की बात करें, कागिसो राबाडा पिछले मैच में सेवन विकेट, एंड्रू बार्जर पिछले मैच में सेवन विकेट एंड जी कॉर्जर पिछले मैच में एक विकेट। तो जी कॉर्जर ये मैच नहीं खेलेगा, लुंगी इनगिरी ये मैच खेल सकता है। सो वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा अगर खेलता है। बाकी Kagiso Rabada and Andrew Burger ये दोनों आप लोगों के लिए best captain and vice captaincy का ऑप्शन भी होने वाला है इस मैच में। सो चलिए अब DREAM 11 के अंदर चलते हैं, वहां जाके हम लोग अपना टीम क्रिएट कर लेते हैं। सो सबसे पहले अगर कॉम्बिनेशन की बात करें इस मैच में, इस मैच में मैं सेवन प्लस फोर का कॉम्बिनेशन लेने वाला हूँ। सेवन प्लस लूंगा साउथ अफ्रीका की तरफ से एंड फोर प्लस लेने वाला हूँ इंडिया की तरफ से। अगर इंडिया फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करता है इस मैच में, सो मैं इंडिया से फाइव प्लस लेने वाला हूँ, एक और एक्स्ट्रा बॉलर्स को रखूंगा। सो ये रहेगा मेरा कॉम्बिनेशन इस मैच में। सबसे पहले मैं साउथ अफ्रीका से प्लेयर्स लेने वाला हूँ, सो फिल्टर करके मैं साउथ अफ्रीका से ही प्लेयर प्लेयर्स लूंगा। साउथ अफ्रीका से विकेट कीपिंग की अगर बात करें, की भर ने पिछले मैच में डिसेंट परफॉर्मेंस किया था, सो इसको आप लोग अभी इजीली ड्रॉप कर सकते हो, इसको मैं ड्रॉप करने वाला हूँ। बैटिंग की अगर बात करें तो देखो Dean Elgar, Aiden Markram, K Petersen, T D Zorzi and D Benedictine, ये फाइव ऑप्शन है आपके पास। अब यहाँ से देखो मुझे लगता है इस मैच में डीन एल्गर आप लोगों के लिए अच्छा ऑप्शन होने वाला है। एडन मार्करम को आप लोग ले सकते हो, थर्टी सेवन परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था इसलिए सिलेक्शन लो हो गया है। बट बैटिंग सेकेंड में मैं एडन मार्करम को इस मैच में ट्राई कर सकता हूँ। अभी मैं इसको अपने टीम में नहीं रखने वाला हूँ। के पीटरसन को भी मैं अभी ड्रॉप कर दूंगा, टी डी जॉर्जी को मैं ड्रॉप करने वाला हूँ एंड डी विनीत घाम को मैं अभी अपनी टीम में रखने वाला हूँ। इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है। T D Zorzi and D Benedictine ये दोनों में से एक प्लेयर्स आपके टीम में होना ही चाहिए, बहुत अच्छे बैटर्स है एंड अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है। सो अभी मैं अपनी टीम में डी विनीत घाम के साथ जाने वाला हूँ, आप लोग चाहो तो टी डी जॉर्जी को भी ले सकते हो। ऑलराउंडर की अगर बात करें, Marco Jansen must pick option है and captain and vice captaincy का भी अच्छा ऑप्शन है आप लोगों के लिए मार्को यानसन इस मैच में। उसके बाद बॉलर्स की अगर बात करें देखो कागिसो राबाडा को मैं रखूंगा, केशव महाराज अगर खेलता है सो आप लोग ले सकते हो, जीएल में ही ट्राई करना, स्मॉल लीग में इसको इजीली ड्रॉप कर देना। जी कॉर्जी अनअवेलेबल है जैसा मैंने आप लोगों को बताया, एंड्रू बार्जर खेलेगा एंड लुंगी इनगिरी खेलने वाला है ये मैच। सो अभी मैं अपने टीम में एंड्रू बार्जर को रखने वाला हूँ एंड लुंगी इनगिरी को भी मैं अपने टीम में रखने वाला हूँ। ये थ्री बॉलर्स रहेगा मेरी टीम में एंड एक ऑलराउंडर मार्को यानसन। सो ये फोर बॉलर्स के साथ मैं जाने वाला हूँ साउथ अफ्रीका की तरफ से एंड एक और एक्स्ट्रा बैटर्स को मैं अभी रखूंगा। आप लोग टी डी जॉर्जी को रख सकते हो या फिर एडन मार्करम को रख सकते हो। अभी मैं अपने टीम में टी डी जॉर्जी को रख रहा हूँ, अगर आप लोग चाहो तो एडन मार्करम को भी ले सकते हो। एंड हाँ, अगर इंडिया फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करता है तो मैं टी डी जॉर्जी को ड्रॉप करके एक और इंडियन एक्स्ट्रा बॉलर्स को लूंगा।
इस बात का आप लोग ध्यान रखना। सो अभी हम लोग सिंपली यहाँ से इंडिया से प्लेयर सिलेक्ट कर लेते, देख लेते यहाँ से कौन कौन सा प्लेयर्स आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। सबसे पहले विकेट कीपिंग की अगर बात करें तो के राहुल को मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था पिछले मैच में। उसके बाद विराट कोहली को मैं अपनी टीम में रखूंगा। एंड रोहित शर्मा की अगर बात करें तो देखो अगेन अगर साउथ अफ्रीका फास्ट इनिंग्स में बॉलिंग करता है तो मैं रोहित शर्मा को ड्रॉप कर दूंगा। शुभमन गिल 26% सिलेक्शन है, इस मैच में शुभमन गिल अच्छा कर सकता है आप लोगों के लिए। सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग में मैं इसको रख सकता हूँ इस मैच में, बट अभी मेरे टीम में प्लेस नहीं है, सो मैं अभी इसको नहीं रखने वाला हूँ। श्रेयस अय्यर एंड जायसवाल, पिछले मैच में अय्यर अच्छा बैटिंग किया था, थोड़ा सा तेज खेलने की कोशिश किया था, सो श्रेयस अय्यर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर फास्ट इनिंग्स में इंडिया बैटिंग करता है तो आप लोग श्रेयस अय्यर को लेके जा सकते हो। अभी मैं दो बॉलर्स के साथ जाने वाला हूँ, सो श्रेयस अय्यर को भी मैं अभी अपनी टीम में नहीं रखने वाला हूँ। जडेजा अगर खेलता है उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा। बॉलिंग की अगर बात करें जसप्रीत बुमराह को रखूंगा एंड अभी मैं अपनी टीम में सिराज को ही रखने वाला हूँ। बाद में अगर मुकेश कुमार खेलता है एंड इंडिया फास्ट इनिंग्स में बॉलिंग करता है तो मैं मुकेश कुमार को भी लूंगा। सो ये होने वाला है आप लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन। अब कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें तो देखो इस मैच में विराट कोहली को बहुत सारे लोग कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा है एंड डीन एल्गर को भी बहुत सारे लोग कैप्टन एंड वाइस कैप्टन लेके जा रहा है। नो डाउट आप लोग भी बना सकते हो अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हो, बट अभी मैं अपनी टीम में बॉलर्स को ही कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करने वाला हूँ। ये आप लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। सो देखो अभी मैं जसप्रीत बुमराह को कैप्टन करने वाला हूँ एंड वाइस कैप्टन करने वाला हूँ मार्को यानसन को। अगर आप लोग चाहो तो रोटेट भी कर सकते हो, मार्को यानसन को कैप्टन कर सकते हो एंड वाइस कैप्टन जसप्रीत बुमराह को कर सकते हो। साउथ अफ्रीका फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है तो मैं मार्को यानसन को कैप्टन भी कर सकता हूँ क्योंकि बैटिंग से भी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है। सो ये रहेगा मेरा कैप्टन एंड वाइस कैप्टन इस मैच का। एक और बार मेरी टीम का प्रीव्यू देख लो, इसके अकॉर्डिंग ही आप लोग भी अपना टीम क्रिएट करना है। एंड यहाँ से मैं एक या फिर दो चेंजेस करूंगा टॉस के अकॉर्डिंग एंड PITCH REPORT के अकॉर्डिंग। इसके लिए आप लोग टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना, अपडेट आप लोगों को फाइनल टेलीग्राम पर ही मिलेगा। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ऐसे ही और Dream 11 prediction related videos देखने के लिए।